इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मध्य प्रदेश के समूत्री ओपियंत्री मांचेत्रकार समाइपाल इवं समकक्षपदों की भरतियतू संयोक्त परिक्षा 2022 के बारे में जिसका जो रूल वुक थी आ चुकी है और नोटिफिकेशन मैंने आपको बता दिया था कि पहले ही आ चुका है और इसके जो फॉर्म फिल वगएरा है यह नौतारिक से होने वाले हैं तो इसमें काफी अच्छी वैकेंजिया इस बार आई है साड़े तीन हजार इस बार टोटल आई होई है जिसमें ITI के इस्टुएंट के लिए भी बहुत सारी वेकैंजिया आई है और इसके साथी दिग्री और डिपलोमा बाल्व के लिए भी वेकैंजिया इसमें आई है यहाँ पर अगर अगर बात करें तो आप लोग पूरा क्लियर ली सुन लेना यहां पर बात करें तो आपके जो फॉर्म फिल होंगे यह 9 अप्रेल से होंगे और अंतिम्तिथियस की 23 अप्रेल फॉर्म फिल की आबिदन में संसोधन बगएरा आप 9 तारिक से ही कार सकते हैं 284 2022 तक और परिक्षा का जो दिनांगे आपका 6 जून 2022 से प्रारम होंगे और ट् CST OBC के लिए यहां पर 250 रुपए है ठीक है और बैक्लॉग भरती में कोई सुल के यहां पर नहीं लगता है अगर आप हम यहां पर आगे बात करें अगर तो यहां पर बताएगए कि पोर्टल चार्ज आपको 60 रुपए लगेगा और अगर आप MP online के माध्यम से बढ़ते है तो 60 रुपए चार्ज और रजिस्टर्ड सिटीजन यूजर के माध्यम से यानि अपने घर से लॉग इन करके फॉर्म भरते हैं तो आपको 20 रुपए चार्ज एक्स्टरा इसमें लगेगा बात करें एक्जाम की तो एक्जाम आपका 3 घंटे का पेपर रहेगा और एक दिन आपको एक साथ पेपर देना होगा कंप्यूटर स्क्रीन पर पेपर होगा और पूरा आपका इसमें आपका जो भी ट्रेड वाइस है उसके अकॉर्डिंग हंडेड माक्स का आपका जो रहेगा वो नॉन टेक रहेगा यानि कॉमन पेपर यहां पर बात कर लेते हैं तो थाइब से रहेगा झुले वास के पूरे 200 कोषण कर सकते हैं यहांपर है सामानी ग्रेजी सामनी ग्रेजी सामनी गड़ं शामानी परकी यृट्डा सामनी बिंगयान और सामने कम्प्यूटर इसके आपके पूरे हंडेड कोश्यन आएंगे तो 100 मार्स का हो गया और उसके ब मरी दो हज़र बाइस से गिनी जाएगी ठीक है और आययू सीमा में छूट भगेर भी मिल जाती है आगे और देख लेते हैं कि आगे क्या प्रोसीजर है तो यहां पर अगर हम बात करें कि जो यहां पर बैकएंसि ग्रोप बहुत सारी हैं इसमें साड़े ग्रोबन सब ग्रोबन ग्रूप्टू सब ग्रूप्टू और मद्यप्रदेश के सब एक्जाम के लिए परिक्षा एप लेकर आया है बैस्ट टैस्स सीरीज परिक्षा एप की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है आप प्लेस्टोर को जोहिन करें और अपनी तयारी को सर्फ सेष्ट बनाएं तीन हजार वैकेंसिया लगबग यहां पर आई हुई है तो इसमें इस बार जो है यह आई टीए बालों के लिए है और एलक्टिकल एलक्ट्रोनिक्स मेकैनिकल सेबल सभी ट्रेट्स बालों के लिए मैक्जिमम यह पर वैकेंसिया देखने को मिल जाएंगी ठीक है तो यह देखिए पूरा चार्ट दिया हुआ है आपको यहां पर कहां कहां है पूरे नगर निगम बगएर नगर पालिका में सब जगह बैकेंसिया धेर सारी निकले हुई है मद्द प्रदेश जलने का प्रमो कभी अंता जल है और 222 हैं यह देंगो हैं यह दो हजार 14 नंबर पर पेज 12400 यह देंगे तो यह देंगे यह देखिए आप 688 जार इस टाइप दी होई है निकले यह पर दिया हुआ है इसमें आप वेकेंसी यहां पर देखेंगे तो टोटल वेकेंसी जो है यह चार्ट यहां पर दिया हुआ है कि पेज नंबर 23, 24, 25, 26 मिलागे लगभग आपकी 3500 वेकेंसी यह थीक है इतनी सारी वेकेंसी इस बार आई हुई है सबी ट्रेट्स के लिए तो आप लोग फिल करें और क्या कैसी प्रोसीजर है वो भी मैं आप बता देती हूं अपने एक्जाम के लिए प्रप्रेशन स्टार्ट कर दें क्योंकि आपके पास सिर्फ दो माईने हैं एप्रेल और माई तो यहां पर आप देखें हम बात कर लेते ह है नियूंतम सेक्षडे की योगिता में यहां पर क्या दिया हूए यह देखिए किसी भी मानिता प्राफ्त संस्ता से सिविल में तीन वर्थी डिप्लॉमा है तो भी आप इलिजबल है अगर आपने डिप्लॉमा नहीं है ट्वेस पास है और प्लस आपने बीटेक करा है यह करिये भी बीटक ठीक तब भी आप इसके लिए हופब होता है क्योंकि हर साल ये होता स्मे middlerium qualification कर लिए अगर आप ने डिपलोमा कर रहा है तेश्या में तो यह पने टवल्द के बाद बीटक्निक कर आप लिए ठीक है तो आसके फॉर्म और सकते हैं तो डिक fundamental के क्यों यह पर लिखा हुआ है किसी मानता प्राप्त बिश्र विद्याल से इंजिनियरिंग में उपादी यानि की डिप्लॉमा या डिग्री आपने का रही हो तो आप इसके लिए लिए लेज़ेबल है तो जिसमें डिग्री लिखा हुआ है तो उसका मतलब यह है डिग्री या फिर दोनों ही आपके लिए बैलेड हैं ठीक आगे बात करें यहां पर यह जो पोस्ट कोड 3 है इसमें कुल 6 पाद है और आप देख सकते हैं कौन से पाद किसके लिए हैं और यह ओपियन 3 में है इसमें न्यूंतम सेक्शन है कियोगता इसमें इसमें इंजिनियरिंग का है तीन आप देख लेए अपने अनुसार कौन-कौन से है जब आप च्विस पोडिकरें यहां च्छुण तो पहले से पोस्ट कोड अपने एकोडिंग करके चूज कर ले ना पहले से फिर फुर्म फिल करें टीन लिए कि बार निंगीं अब कर ऑद लिगा हुआ यह कि कि आपका डि फीमेल के लिए भी समय वेकेंसियां हैं सेख्चुने की यूगता इंजीनिरिंग फिर है अब पोस्ट गूट 6 में बिद्धुत में इसमें भी दी हुई है विद्धुत इंजीनिरिंग में तीन वर्ड्सी डिपलॉमा हो या फिर डिगरी बगरा हो तो भी बैलेट माने जाए यहां पर ऊप्यंत्री विद्धूत्यांत्रिकी में हैं जएधी भरती है यह पोस्ट-9 में 90 पद में अनारक्षत फीमिल के लिए 16 पोस्ट है अप्यंत्री विद्धूत्यांत्रिकी संस्ता of mechanical or electrical engineering तीन वर्सी डिप्लोमा या डिगरी हो आपका चार वर्स की डिगरी वाला तो भी आप इलेज़ेवल है घर देखिए फिर से बिद्धोत बिद्धोति यांत्रिकी लिखा है तो इसमें मेकैनिकल सिविल दोनों के लिए यह निकलती है ठीक है मेकैनिकल और सौरी इलक्टिकल व सब्सक्राइब इसमें इनगीनिरिंग में इसमें है यह सीधी भरती विद्धो त्यांत्र की इसमें आपकी देखिए इसमें आपकी इसमें मेकनिकल में इंजीनियरिंग उसके बाद है बिद्धोत यांत्रकी इसमें विद्धोत यांत्रकी में यहां लिखा हुआ है फिर्मान चित्रकार है इसमें आपकी युगिता क्या है परिक्षा उत्रीन यानि बार भी पास करी हो हायर सेकेंडरी और जेजी स्कूल ऑफ आर्ट आर्ट मुंबई में प्रारम्मे के एलिमेंटरी डॉइंग या इंटरमीडियेट प्रमार पत्र हो यहां पर दिया हुआ है या सर्वे ओफ हैदरावास से पोटोग्राफी या मानता इसे वाइस पोष्ट हैं इसमें टीन वर्णिवाले डिज्यवाले डिपलोमा वाले और साथ में पॉली टेक्निक वालों यह जो यह सब्यू के लिए बैकेनशी कह सब्सक्राइब कर दूदों के लिए यह आगे हैं श्क्रावडर मानता प्राफ्टसंस्था से बिद्धोत अथवा इलक्ट्रिकल एंड इलक्ट्रोनिक्स इंजिनेरिंग में तीन वर्षी डिप्लोमा यहां पर दिया हुआ है ठीक आगे है ओप्यंत्री बिद्धो तत्वा इलक्ट्रिकल एंड इलक्ट्रोनिक्स में यहां पर दिये हुए हैं आगे बात करें तो इलक्ट्रिकल एंड electronics वालों के लिए भी इस बार बहुत अच्छी वेकैंसि आही है नहीं है तो electronics से तो बहुत कम ज्कलती है political वालों के लिए तो फिर भी मिल जाती है तो इस बार अच्छा मोका है electronics वालों के लिए ठीक है आप देखिए ओपियंत्री सिविल में चार सो ब्यालीस पाद हैं तो यहां पे देखिए यहां पे दिया हुँ है मांता प्राफ्त विस्विद्ध द्याले से तीन वर्सी ए सिविल इंजिनिरिंग डिप्लॉमा या दो वर्सी पोस्ट डिप्लॉमा रूलर टेक्नलोज यहां लिखा हुए मुद्रन टेक्नलोजी में या फिर यह बीटेक वगएरा किया हो या फिर मानता प्राफ्त संस्था से बिग्यान इसनातक उपनांत यह मुद्रन टेक्नलोजी में आपने करा हो पीजी वगएरा तब भी आब हर सकते हैं आगे है साहक प्रबंदक कागज इसमें क्या है पेपर टेकनलोजी में डिग्री डिप्लोपा गईरा करा हो या ठीक हो ठीक हो क्रिड़ कारी कि एशन पिर हम पे प्र यहां पे आठासी प्र प्र से विल के इसमें तीन वर्टी डिपलोमा मांगा गया है उसके बाद यहांपर है operates 만 शिवाइं सॉविल इंजिनिरिंग वर्षी डिप्लोमा विद्धुत में मेकैनिकल का कोलेखपद यहांपर दिया हुआ हैश्में मेकेनिकल इंजिनरिंग में इंजिनिरंग में 30 सहायfol भव वान दिकारी て सेम अब यहांपर जहें это संविदा भरती संविदाभारती में संविदाभारती एकॉल है चौधा पद आकार्य बाली का इसमें भी बार्वी लिखा हुआ है के बार्वी कच्छा उत्रीन तता सेविल इंजिनरिंग ट्रेड में आई टी आई करी हो तब यह फिल कर सकते हैं तो देखें यह सेविल इंजिनरिंग में अगर आई टी आई की है उनके लिए बहुत सब्सक्राइब लिए 3 पर थे जनुट इंकरीय दिप्लॉम की पर किते हैं पांच आइप दो पाद यहां और इसमें विशेविल इंजिनिरिंग का है फिर पोस्ट कोड़ 40 चाली साइनीकल इंजिनिरिंग के लिए जिसमें OBC के लिए एक गैन्सी ये EWS के लिए हैं ठीक है इसमें मेकैनिकल से डिप्लॉमा डिगिरी फिर है और फिर से विलकुल दो पध हैं जिसमें इंगिनिरंग में तीन वर्ची डिप्लॉमा हैं पोस्ट कोड आगे 44 है दिखिए इतने सारे पूस्ट कोड है आप लोग ये पूरी टेबल पढ लेना हो आपन को यहां पर पता है चल जाएगा कि कौन से ट्रेड में क्या एलेजिबिल्टी है और आप लोग इसके अपना जो चार्ट है वो बना के रख लेना ठीक है तो उसी के अपना जो चॉइस फिलिंग होगी वह आप लोग कर सकते हैं तो अगर आप किसी भी ट्रेड में हैं मेकैनिक पूरी पोस्ट कोड के हिसाब से आप लोग देख लेना कौन से पोस्ट कोड में आप लिख लेना और फिर जाब चॉइस फिलिंग करो तो उसमें तरीके से जिसमें कोई परेशानी ना हो सेंटर वगरा आपके वह पालेंदर ग्वाली अरीवा सतना यह सब कुछ रहते हैं आप देख लेना स्लेबस मैंने बता दिया है 200 माक्स का है साथ नॉन टेक के सब्जेक्ट आते हैं और टेकनिकल में आपके जित्ते 12 15 सब्जेक्ट रहते हैं वह सारे आपके उसी से रिलेटर आएंगे जो कुछ भी आपने अपना मता पॉली टेक्निक या बीटेक में लगेगा और पोर्टल 140 यानि 60 रुपए आपको देने होंगे तो यह आपका चार्ज रहेगा ठीक है और यहां पे स्लेबस मैंने आपको बता दिया डिटेल स्लेबस बगएरा की वी वीडियो पड़ी हुई है ठीक है तो आप लोग जो प्लेलिस्ट बगएरा है उसमें जा है यह भी मैं बता दूगी जैसे सामानी ज्यान सामानी लिए पॉष्चन करके सटरा जाएंगे तो टोटल हंड्रेड हो जाएंगे उसके बाद आप जिस भी ट्रेट से भारते हैं एकर आप से भारते हैं ।ो सो ख़शन से बहुत हैं ऒएंगे मेकैनिकल के और इलेक्ट्रि इस टाइब से आपका पूरा रहेगा तो यह पूरा है इस टाइब से पूरा फॉर्म बगेरा रहेगा पूरे डॉकमेंट वगेर आपको ले जाना है जब भी आप फिल करें और कुछ से भी कुश्चन पर थो आप लो कमेंड बाखने पूछ सकते हैं पर वाचिंग माई वीडियो प्लीज वीडियो को जाज ज्यादा लाइक करें शियर करें तो चानल को सब्सक्राइब करें थैंक यू